हेलो फैंड वेलकम टू सीवन क्लासेश दनबाद मैं आक्ष्य है आपका जो औरेलवे एलपी और टेकनिशन्स के लिए जो मैस का क्लासेश लेके आया था 39 डे टाइगेट के नाम से उसका ये डे नंबर 27 है इससे पहले 26 सेट आ चुके हैं अगर आप लोगों ने सब 26 सेट न सब्सक्राइब क्यूंकि अगरता हूं तो आपको अप्षों से कैसे स्ब्सका या अलग बताता हूं अप्षण से हो गया कैसे स्टाइब करने वीडियो से पहले मैं बता देता हूं यह जो भी कोश्यंस लिया गया है के नाम से के बहुत अच्छा बुक आता है डिस्पले पे आपको दिखता होगा टीस पी वाई क्यू के नाम से यह बुक सेल होता है मार्केट में इसमें कोश्चन्स बैंकर 2018 से लेके 2023 तक जितने भी कोश्चन्स पुछे गए हैं रेलवे के जामिनेशन में एंटी पीसी सीवी साथ में सभी कोश्चन्स को कंपाइल करके 255 सेट का बनाया बुक यह बुक में टोटल इसी बुक का कोश्चन्स को मैं सेट वाईज सॉल्व कराता हूं तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को तो अगर यह आपको बुक लेना है तो आपके नजदिकी बुक स्टोर पे अब लेवल है इन्नों में सबसे बढ़ा है इनसे बताना है इसा सबसे बढ़ा कौन सा एक मैं वपाट तो इनका बनाने कर बढ़ा énorm कोशो को सुन लिजएगा पहले basic technique कैसे होता है देखिए सबसे बड़ा क्या होता है हम कैसे मैं थोड़ा सा basic बता तो जैसे आप से पूछा जाए कि 5 और 7 इन्हें बड़ा कौन है आप कैसे काम करते हैं 5 को लिखते हैं 5 बटा 1 7 को लिखेंगे 7 by 1 ऐसे लिखेंगे अब हम देख लें सबसे बड़ा संख्या हो जागा ठीक है हम यहां से बना रहेते हैं लेकिन जब आनुपात में आता है तो नीचे एक नहीं है नौ है 16 है 17 है ऐसे संख्या है अलग-अलग है तो इनको एक बनाना या इनका LCM लेना थोड़ सा typical होता है अगर question संख्या आसान है नीचे LCM लेना आसान है तो आप LCM लेकर बनेगे सबसे आसान बनेगा वह मैटर ठीक है लेकिन जिन संख्याओं में common ना हूं उसको कैसे बनाते हैं उनको क्या करते हैं जैसे मैं दो संख्याओं को एक ग्यांपल में बताता हूं देखिए तू बाइन है और एक है फॉर्टीन बाइ सिक्स् अब देखिए थाटिटिव बढ़ा की वन टॉंटेशिक्स डेफिनेटली वन टॉंटेशिक्स बढ़ा है यह व्यवाला संख्या बड़ा हो जाएगा ठीक है उसका मतरत तिर धनुस जाशा उसका गुम्यूना कीजिए जो संख्या बड़ी होगी वरी संख्या जो जिससे सा करेंगे तो कैसे हम आते हैं देखिए चौदा को विस से कीजेगा तो चौदा दुनी अठाइस मतला दोसो असी के आसपस आएगा दोसो असी यह हो सकता है एक करेंगे तो इसका कम्प्लीट में बता तो 294 आने वाला यहां शोला को जब 23 से करने वाला ना तो शोला दुनी बा करेंगे टॉंटीवन को 63 से मल्टिप्ला आएंगे यहां देखिए बड़ी संख्या बड़ी से करेंगे छोटी संख्या को छोटी से करेंगे तो जो बड़ी संख्या कौन सा टॉंटी थिए यह इंसर नहीं होगा टॉंटीशी अब हमारे पास दो आप्शन वाज़ गया 3401 कितना होता है 391 होता है 3401 अब 19 को 21 से करेंगे तो कितना हो जागा उनीच दूनी अरती 380 और 380 20 कितना होगा 300 के आसपास होगा जिक्किन होता है 298 होता है 298 होगा ठीक है नहीं नहीं तुन एक मिनट उनीच दूनी अरती 380 होगा 380 यह प्लस उनीच कितना होगा 399 399 कौन सा बड़ा है 19 वाई 16 बड़ा है 19 वाई 16 सबसे बड़ा फैक्शन हो जागा 19 वाई 16 मैंने अनुपास से कनवर्ट करके बताया है आपको क्रोस मल्टिप्लाइ की जिएगा सब्सक्राइब बड़ा हो गया वह बड़ा वाला जिस चोटा है वह छोटा वाला 399 बड़ा है तो डिफिनेटली वाद है 19 वाई 16 बड़ा होगा 21 वाटा तेज से आप इसको ऐसे बना सकते हैं ठीक है एक दोंबर्ट मैं लिख देता हूं इनको बना के देखिएगा ठीक है देखिए हम लिख देते हैं यहाँ पर लिखते हैं 17 वाई 23 एक लिखा मैंने 19 वाई 21 एक लिखा 17 वाई 21 और एक लिख़ा मैंने 31 वाई 29 अब बताएगा इन में से बड़ा कौन है इन में से बड़ा कौन है ठीक है यह चलेंगा अगले अगला जो कोश्चन्स है वो कोश्चन्स के दिए यह भी काफी अच्छा कोश्चन इसमें टेक्निक आज इतने भी कोश्चन लिया गया है वह लिखा हुआ है कि आज इसे नंबर संक्य कहां तक है 200 तक है कामान है को देखा गया है 25 कね है यहां पर 95 आप से पूछाँ हुआ है टौन्टइवन ऊप्वान आपके ऑपुछ और पूछा लेलके हैं इनमें हम चैक करते हैं और नहीं होता है तो डोनों को मल्टिपलाइ गए देते हैं क्या इनमें कॉमन है दोस्टो एक को कैसे लिख सकते है । ग अम लिक सकते हैं कि निटो क्या लिख सकते हैं इसको क्या लिख सकते हैं यह भी लिखा जाएगा यह भी आ जाएगा तो सभी संख्या ए में आ जाएगी तो इनका क्या जागा एल्सियाम और एंड बी इस दा संख्या जो सिफ एक होगा वही एक हां है ऑप्शन तू में दिया हुए यहीं इसका राइट एंसर हो जाएगा यहां पर जो भी टर्म लिखा हुआ है न वह इन टेवल इनके में फैक्टर में आ जाता है एक से लेके दोस्तों के ब पड़ी वाली संख्या LCM वह हो जागा ए जो ए में से 200 के बीच में दिया है मुल्टिबल संख्या यह हो जाएगा ठीक है देखिए कॉंसेप्ट के असला का कमें में बताइएगा चलेंगा वगले कोश्चन पे कहीं डाउट होगा तो आप बताइएगा अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब काफी अच्छा है तो आप जाके आप ले सकते हैं ठीक है एक बुस्टेट बैच लॉंच किया जाएगा काफी नॉमिनल कोश्ट में तो आप अप्लिकेशन को डाउनलोड कर लिए जा लेंगे अगले कुश्चन पर अगला जो कुश्चन से वह बोला कि एक क कुल संख्या कितना है फूला गया है यहां पर आप के से बना सकते हैं इनको कि आ प्रफ्र न करेंदर करके दो चौह एं पे यहां पर कहा दिया है यहां पर पच्छासी सो आठगा पान सो औस्त कितना दिया औस बीच में लिखाता है दस ते पान सो ये वस्त दिया है इनका हम दोनों का डिफेंस ले लेंगे दस जाए पान सो में सब्साड़ हाठ आज जागा तो बचे कितना 2000 है अब यहां पर कितना होजेगा सपंदर हजाय में से दस तो बचता कितना पाश यहां लेकिन साड़े-दस जयागा तो बजए गार सबसुनना से दो सुनना काट दी है और कटे गए पांचोक बीस और यहां कटेगा नो पडम तालिस मतलब क्या फिर मेंलह कितनी है नो मेघ कितना है अब यहां पे मेल का संख्य Meh कितना धिया है तो चार कर मांद takt-इस hazard agreed लगलना एह भी नोगुना हो जाएगा तो टॉटल शंख्या बीना हो जाएगा टू टलव हुआ एक सो सत्र कहा है option D में दिया हुआ है 117 यहीं इसका राइटेंस होने वाला है राइटेंस यह हो जाएगा ठीक है तो चलेंगा अगले questions पर अगला questions है यह भी काफी अच्छा questions है इन पर भी ध्यान दीजिएगा यह questions रख से कैसे बनाएंगे यहां पर कितना 1111 खारा नंबर वन कितने टाइम से लिखा वह पहले आंक एक दो तीन चार पानच छे साथ आठ नो लेवन टाइम से सब्सक्राइब डर्वाएवन एक त्वेल टाइम है टुवेल्स टाइम टाइम इलेवन है इलेवन किंटन टाइम है 12 टाइम है तो वन टाइम 11 लिखा हुआ एक दो तीन चार पांट छेस साथ आट नो दस गाया बहरा ठीक है 12 टाइम 11 है यह पुछा किन से विवाज्य हैं तो देखें पांस से विवाज्य के लिए लाश्न है पांस यह सुनने आना चाहिए नहीं होग तो यह इसका राइट अब एक और टेकनिक है कैसे 11 का कैसे चेक करते हैं 11 का हम लिखते हैं कैसे देखें 11 का हम लोगों का ट्रिक कैसा था कि दोनों के डिफरेंस में सुनने आना चाहिए यहां पर इसका इसका 12 है जो कि एक even number है इसलिए 11 टाइम 111 लिखा हुआ है इसका मतलब 6 इधर सम आगा 6 इधर सम आगा दोनों को घटा देंगे तो सुनने आ जागा यह संख्या 11 से multiply हो जाएगी यह संख्या 11 से divide हो जाएगी और साथ में इन संख्याओं का sum 12 है 12 का मतलब यह 4 सी भी जाएगा और 3 से भी जाएगा फोच से नहीं जाएगा क्योंकि एवे नहीं है वोसे नहीं जाएगा बट यह थो से जाएगा इसलिए मैंने बता हो जाएगा अब जोड कि देख्या से तीन से और 11 दोनों से डिवाइड होगा तो ऑप्सन दीस का राइट हैं से हो जागा ठीक है इस टाइप और कुश्चन को देखेगा जभी भी देगा नंबर ऑप्सन के इवे नहीं देगा काउंट कीजेगा इवे नहीं नंबर होगा 11 से डिवाइड हो जाएगी ठीक है काफ की अचछा क्वश्चेन से का कुश्चन को मैं समझा देता हूं बोला क्या क्या哦 माल लेथि कि X Yः या में संख्या है यक्षा संख्या करन के योगः उसी संख्या में depression स्थे कि योग आजागा योग इनका योग आ जागा XKReय मेंAyम से जाएगा योूर ईनका योग् तो आपको बताना है है वह संख्यां जो है यह एक्स वाय है किन संख्यां से डिवाइड होगा हम एक्जाम्पल लेकी चलता है ठीक है इसमें एक्सवन है वाई है 14 में से इनके सम को वन प्लस फोर को घटाए जाए तो क्या आने वाला है 14 माइणास 5 क्या आने वाल ना ने वाला मतलब संख्या 9 सेंट हो जाए क्या समसे घटा आब हमेसा 9 से दिभाइट होगी एचेक कर लेते हैं और Islam संख्या ले लिए एटी सेवन में से हम क्या घटाएंगे सेवन प्लस एट घटाएंगे क्या नेवाला है 87 माइनस यहां क्या 15 तो 15 घटा देंगे तो कितना आ जाएगा यह आ जाएगा आपका 72 का मतलब क्या है यह 8 से जाएगा और 9 से जाएगा देखें 9 आ गया मतलब कि 9 से पॉसिबल हो सकते हैं एक संख्या और चेक कर लेते हैं दो में मन नहीं भाता है एक संख्या और देखते हैं एक संख्या मैंने खुद से ले लिया 23 23 में से क्या है घटाएंगे 2 प्लस 3 को जोड नाइन इस राइट एंस ऑप्सन भी यह संख्या नौ से ही डिवाइड होगी चलेंगे अब अगले कोश्ण्स पे अगला जो कोश्ण्स है एक दुकानदा उत्पाद एक पर के परसेंट आउत्पाद बीपर के प्लस 15 परसेंट के छूट देता है एक अंकित मुले समान है माग अंकित मुल सबका माल लेंगे हंडेड है अब देखें हंडेड में माल लेते हैं कि हम बोलते हैं कि दस परसेंट का डिस्काउंट दिया डिस्काउंट कितना दिया दस कता हम सेलिंग पाइस कैसे निकालते हैं हंडेड का डिस्काउंट दिया है ठीक है कि सेल कितना में होगा ऋल्टे जब हृब्वाज तो होगा एक मिनटेज मैं यहां पःसन्ट का डिस्काउंट है नवे में vendor में के पर सेंट का डिस्कार मार्वाज है तो पहला आ के लिए और सकेंड वी के लिए A के लिए क्या आएगा A के लिए उपर में B के लिए नीचे एसे को ध्यान दीजेगा यहाँ देक्येदर इल्टा दिया हुआ है मैंने यहाँ पर कोश्वन मी उपर दिया है इनसे क्या कुछ Tudo को सब्सक्राण त ही परया amo के का discount है और बी में 100 में के प्लस 15% का discount है और discount होने के बाद दोनों का selling पर इस क्या हो जाता है के के क्यों सा एक के लिए एक के लिए 16 है 16 भाई 13 हो जाता है यहां से क्या आ गया 100-K और नीचे क्या आ पंदर आ गाँ तो 85 आ जागा 85-K यह आ जागा उपर में क्या आगा 13 भाई 16 भाई 13 ठीक है अब देखिए इसको बनाएं कैसे 85-K यहां है 100-K कितना ज्याद है उपर वाला संख्या 15 ज्यादा है सिफ 15 ज्यादा है यह अनुपाद में कितना यह 13 है है यह 16 है यह 3 ज्यादा है 15 जादा है तो difference को हम equal करते हैं कैसे equal होगा तीन को 15 मानाना पड़ेगा तीन को 15 मानने के लिए इन संख्याओं को 5 से multiply करना होगा उपर वाला संख्याय से equal to की साइट सेम रहने रहने वाली है यह हो जागा 100-k और यहां पर क्या जाएगा 16 इंटू 5 यहां सब्सक्राइब कोई दिक्कत चलेंगा वर अगले स्टेप पर हंडेड माइनस के 16 पचे 80 क्या आ जाएगा हंडेड में से 80 जाएगा क्या मान कितना आ गया 20 परसेंटेज में निकालना था तो पर्सेंटेज लिए ये करमान 20 परसेंट कहा है ऑप्शन सी में दिया है 20 परसेंट यहीं डिसकाउंट होने वाला 20 परसेंट का अपको समझ में आगे हो कहीं डाउट होगा आप कमेंड किजिएगा इसको यहां इस पोल्ट पर डाउट हुआ मैं वापस इस को बता दूं काफी अच्छा कोश्ण से रिपीटिंग होने का चांसे से एलपी टेक्निशन के एक्जाम में चलेंगा अगले कोश्ण से हमारा दो संख्यां इस परका है कि पहली संख्या का 25 परसेंट दूसरे संख्या के इतना के बाबर है तो दोनों संख्या मे सेवन्टी टो सेवन्टी टो डिवाइड़ वाई हंडडिड ठीक है अब हम उसको कैसा लिख सकते हैं एक सोना एक सुना काट लिए हैं तो गया सत्वाटव पर चासी कितना जगा 72 divided by 17 percentage के लिए 100 ठीक है अब हम काटेंगे एक सुनना से एक सुनना सतर पचे पचासी पांद उनी दस दो से काटेंगे 36 सकेंड संख्या 36 अब क्या बोला है दो संख्या पहली संख्या का 25 परसेंट पहली संख्या का 25 परसेंट कि दूसरी संख्या के वक्याव वयद्युसर संख्या के छट्यश इंतू 36 का इक वल है तो दोनों संख्या हमें क्या आता है आपके बोला गया गया है धीक है कि दोनों संख्या हम क्या डिफेंस है को पहली संख्या अब लेंगे, यह क्या हो जाएगा? 36 into 36, आ, यह पचिस परसेंट है, सो पर्षीस परसेंट को हम इसको हम एक करश्टे पढ़ ले, आपम लोगो को doubt हो जागा, देखिए है मैं एक करश्ते पिसको ष्क हूअर बढ़ा दता हूँ, प confort ako का एक वर्टा चार 36 इंटू 36 है तो पहली संख्या कितना हो जाएगा 36 इंटू 36 इंटू 4 यह जगा पहली संख्या आप से पूछा गया है पहली संख्या हो गया आप से पूछा दोनों संख्या में क्या डिफरेंस है तो डिफरेंस निकाल देंगा पहली संख्या माइनस दूस जैसे कौमन भी हो सकता है यहां पर चख करेंगे चल्च उक्चोब इचाव इसमीन से एक गया तो 6 आठ लास्ट में आगा दो अप्शन में ऐसे नहीं होगा 2018 में है नो को मॉल्टीपल विए 26 तो ओड़ को मॉल्टीपल होगा यह कितना चेच्छे बारा ऐट भी समाच पर चीज यह नहीं है इंसा ही है सॉल बनी करेंगे नो का मुल्टीपल है ठीक है ओप्सन वन इसका राइट हैंसा हो जग आप सॉल्सक्राइब करेंगे देख सकते हैं चलेंगा वहले पंदरतिया 45 ठीक है यहां जाएगा 45 आप माइनस 22 प्लस 36 यहां जाएगा माइनस साथ सॉल्ट किजिए इसको कितना आ जाएगा यहां आ जाएगा आपका इन दोनों को सॉल्ट करें देंगे न तो आ जाएगा 14 14 में से 7 गया न तो आ से 940 प्लस 7 डिवाइड़ भाइड़ च्हे कितना होता है 52 इसको क्या लिख सकते है हम 26 वर्टा तीन लिख सकते है 26 वर्टा 3 कहा है औप्शन अ में दिया है 26 वर्टा 34 यह इसका राइट जाएगा देहेगा 26 वर्टा इसका राइट इंस है चलेंगा अगले questions पर अगला questions है वहाला आपके पाल आए प्लस 2, k plus 6, k plus 23, k plus 33 सम्मानपाद में है तो k plus 10 का मानन निकालते हैं बुला क्या k plus 2 divided by k plus 6 equal to k plus 23 divided by k plus 33 यह दिया हुआ है सभी सामनुपाद में सामनुपाद कर दिया के प्लस टू से कितना बड़ा है यह कितना बड़ा है यह कितना बड़ा है टेन ज्यादा है दस ज्यादा है इक्वल करेंगे डिफेंस को यहां चाहा है यहां दस है डिफेंस को इक्वल कैसे करेंगे इन संख्याओं को लेंगे तो 5K plus 10 इधा क्या आजाएगा 2K plus 46 यहां पर कितना आजाएगा 5K minus 2K यहां आजाएगा 46 minus 10 यहां आजाएगा 3K यहां आजाएगा 36 कि के मान कितना आजाएगा 36 divided by 3 कितना आजाएगा बहाती है चाती 12 ऐसका एंसर आ जाएगा अब लेकिन आपको निकालना आजाएगा के प्लस 2L के प्लस 10 होई तो किया आगया 2L और 10 दिया हुआ है दोनों को जोड़ेंगा आप कमाते हैं सेलिंग के पंदय मीट्र कपड़े के सेलिंग प्लस के एक red कमाते हैं तो क्या होगा कि हम कपड़ेusan 135 में बेचे हैं 150 में तभी हम 59 मिट्र का लाव कमाते हैं ठीक है यह न्यों बेचें तो 15 मेट्र कमा 108 मिट्र अब मतलब CP कम होगा तो आपको बताना है लाब प्रतिसात कितना है 15 का लाब प्रतिसात है 135 पर है इन्टु 100 जो जागा प्रॉफिट परसेंटेज क्या जागा 11.11 परसेंट कहां है 11.11 परसेंट इसका होने वाला है 11.11 परसेंट चलेंगे अब अगले कोश्चन्स पर अगला जो कोश्चन हुआ आपको कोश्चन एक तेभूच के छित्रफन निकाना जिसकी भुझाए 12, 16 और 20 सेंटिमेटर दी है देखिए जब भी इस तरह का दिया आयं तो एक बार ध्यान देखिएगा कहीं एक ट्रिप्लेट तो सेट नहीं है ना ट्रिप्लेट का मतलब 90 डि 20 जब जिसका छित्रफल निकालता है और गया नेवला है एक वेटश दो बेस अंटु हाइट ठीक है वॉन वाइट टुम ब्सक्रांटी गया है हाइट कितना दिया हुआ 12 दिया हुआ है तो हाइट 12 लिख देंगे यहां पर हम काट देंगे आठ बाय में बाय आठे 96 96 कहां है अप्शन सी में दिया है 96 96 का राइट इन से हो जाएगा इन चीज़ों फोकॉस मत की जगए सेंटी मिटर में आगा कि मिटर में आगा वैसा अब बोला क्या गया है 598 प्लस 178 का हॉल असक्वाइब देखे इसको बनाइए कैसे यहां एक फॉर्मूला होता है मैं लिख देता हूँ अब हम इसको यहां आसे मी लिख सकते हैं आप्लस बी का हॉल असक्वाइब वाई ए बी क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा वही तो लिखा हुए है यहां ए का मान है 598 बी का मान है 178 तो क्या हना आ जागा सॉल्व करने फिर आगा इसका एंसर फोर कहां है ऑप्शन बी में दिया है फोर वही इसका राइट एंसर होने यह कंप्लीट यह सेट किया वह फॉर्मूला पर ठीक है चलेंगा अब अगले कोशन पर अगला कोशन एक वास्तविक चाल की तीन बटा पाथ चाल से गतिमान एक व्यक्ति दस मिटर लेट से पहुंचता उसका सामान समय क्या है देखे सामान ने है सामान ने चाल सामान ने दिया हुआ सामान चाल से कह से चलेगा एक है वरतमान चाल दिया हुआ है चाल कितना लिखा हुआ पहले सामान ने चाल कितना है पांच है पांच से कितना होता मिट जादा लगा है दो युनिट का लगा दो युनिट का मान 10 है एक युनिट का मान 5 हो जाएगा आप से पुछा सामान संवं कहा에 यहां पर सामान समय समय ा21-113 को मैल्टिक्टै करें कितना समय हो जागा 15 मिन्ट 15 समाना समय हो जाएगा option c 15 मेंट इसका नॉर्मल टाइम लगेगा इसी डिस्टेंस को कवर करने में ठीक है चलेंगे अब अगले questions पे अगला questions है एक train 360 मिटर लंबे एक प्लेटफों को 40 सकंड में पार कर जाती है प्लेटफों पर खड़े एक वेक्ति को 16 सकंड में पार कर जाती है प्लेटफों का लेंद एक समान लेंगे प्लेटफों का लेंद आपका दिया हुआ है कितना दिया हुआ है 305 यहां पर distance कितना हो जाएगा एक प्लस 360 टाइम कितना लगा 40 सकंड स्पीड क्या होगा distance वाइट टाइम होता है फोर्मुला distance कितना X plus 360 time कितना लगा है 40 second अब हम इस second case पर चलेंगे एक वेक्ट्री को पार करता है यहाँ पर distance हो जागा X distance हो जागा X आपका और distance X हो जागा यहाँ time कितना लगा है यहाँ time लगा है आपका 16 second तो 16 second लिख देंगे यहाँ से speed कितना आजागा x y 16 दोनों को equate कर देंगे equal कर देंगे तो कितना आ जाएगा x plus 360 divided by 40 यहाँ आ जाएगा x plus 16 यहाँ पर हम solve करते हैं solar x plus 16 into 360 equal to 40 x यहाँ हम solve करते हैं कितना जाएगा 24 x ठीक है 24 आगा ना 24x equal to 16 into 360 हम चो काट लेंगे कैसे काटेंगे 624, 636, 416 x का मान कितना आ गया 624, 240 मिट्र है 240 मिट्र ट्रेन का लंबाई आ गया अब आप से पुछाई स्पीड निकालना है ट्रेन का चाल निकालना है ट्रेन का चाल यहाँ से हम निकाल देंगे इस्पीड इक वर्टू 240 को पार करने में 16 लिती है मिनट अधाया बटा पांस से मल्टिप्लाई कर देंगे कितना आ जाएगा उसको solve करते हैं अब तो शोला पच्छे अधेपितेद्च ऑune फिपटीफोर किलोमेटर प्रतिघंटा खाञ टोर ओप्शन में दिया फिप्टीफोर किलोमेटर फ्रति घंटा प्रतिः घंटा है इसWowने चलेंगा अगले कुश्चन को किसी काम को दस दिन करते हैं पचीस महिला उसी काम को छे दिन करती है आठ पूछा गया है तो यह होमबर्क नमबर टू है बनाइए गए इसको देखेंगे इंसर क्या आता है चलेंगे अगले कोश्चन पर अगला जो कोश्चन है वो कोश्चन है अखिल और निखिल की आए का अनुपाद 6.07 है उनके खर्चे का अनुपाद 9.11 है यदि दोनों की बच्चत समान हो निखिल किया उनके वह क्या कितना है वो आपसे पूछा गया है आए का आए के साथ 11x ठीक है यह है अखिल का यह है निखिल का ठीक है अब इनका आए है तो वह कितना होगा वह के साथ हम 9y और इसको माल लेंगे 11y आपसे पूछा गया है दोनी को बच्चत सामान है मतलब 6x-9y जो है वो सेम है 7x-11y के ठीक है यहां से कितना आ जाएगा यहां से आजाएगा x equal to 2y x बटा y कितना आ जाएगा दोनुपात 1 आ जाएगा तो किसका पुछा गया है निखिल के लिए हम फोकॉस करेंगे निखिल का i कितना होगा और y कितना होगा i कितना होगा 7x है y कितना है 11y है 7x को 7 into 2 11 into 1 कितना जाएगा 14 से 11 14 11 कहां है option b में दिया 14 is to 11 यह इसका राइटेंस हो जाएगा 14 into 11 यह इसका राइटेंस हो जाएगा चलेंगा बगले questions पे अगला जो questions है वो questions है दो null है a b किसी टंकी को 9 minute और 6 minute में fill कर सकते है ए है टंकी को 9 minute में b है टंकी को 6 minute में fill कर सकते है तो हम इसका निकाल दें capacity कितना है 18 है a का efficiency निकलेगा दो b का efficiency निकलेगा तीन दोनों लग नल एक साथ खोले जाते हैं यह दिंग की चार मिनटें को कितना कितना time के बद ए बन किया गया है एक को बन किया गया है मतलब बन नहीं किल बंत किया गया मतलब continue चल रही कब तक चलीगी भी चार मिनट तक चली है बी एक मिनट में तीन भायती है तो चार मिनट में कितना फिल करेगी बाया यूनिट तो स्टिक पॉन फिल किया है बचा हुआ पॉन फिल किया है बचा हुआ पॉन फिल किया है बचा हुआ कितना हो जागा 18 में से 12 गया तो बचा कितन मेरें के बाद एको बंद कर दिया गया तो तीन मेरे तक चाल उठा एका time हो जागा तीन मेरे इसका right answer हो जाएगा ठीक है तो यह complete था video, होपसो आपको video पसंद आया हो 2 homework है दूनों homework को solve किजिएगा, बताइएगा answer comment में और किसी से का आपका डाउट को क्लियर कर सको एक्जाम बहुत नदिक है माइड़ी चांसे से कि इसी मन्त के लास्ट तक एक्जाम हो जाएगा इंचे जो फिर देहान दीचेगा तो वीडियो को ही तक रहनाते हैं वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद थैंक्यों